Aaj Tak Radio सुनता है सारा जहाँ।
यूक्रेन रशिया विवाद में आज एक खबर ऐसी आई जिससे कई दिलों की धड़कनें बेहतर हुई हैं। रूसी डिफेंस मिनिस्ट्री ने कहा कि यूक्रेन बॉर्डर पर तैनात रूसी सैनिकों का एक हिस्सा वापस लौट रहा है। हालाँकि बड़े स्तर पर सैन्य ड्रिल्स अब भी जारी हैं और ये साफ नहीं किया गया है कि सीमा पर मौजूद एक लाख तीस हजार रूसी सैनिकों में से कितने वापस लौट रहे हैं। एक चूल्हा है जिसकी नॉब रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन के हाथ में है। वो तनाव की आँच तेज कर सकते हैं और चाहे तो मध्यम कर सकते हैं। कुछ जानकार ये भी मानते हैं कि इन सब के बावजूद शायद वो यूक्रेन को नेटो सदस्य बनने से न रोक पाएं, लेकिन ये टैक्टिक्स उन्हें यूक्रेन और पश्चिमी देशों से कुछ मोहलत, कुछ छूट, कुछ रियायतें जरूर दिला सकती हैं। इधर बाकी देशों के बाद अब भारतीय दूतावास ने भी यूक्रेन में रह रहे भारतीयों के लिए एडवाइजरी दी है कि वो अस्थायी तौर पर स्वदेश लौट जाएं। भारतीय दूतावास के मुताबिक यूक्रेन में करीब अट्ठारह हजार इंडियन स्टूडेंट्स इंजीनियरिंग, मेडिसिन और दूसरी फील्ड्स की पढ़ाई कर रहे हैं। सबसे ज्यादा स्टूडेंट्स यहाँ मेडिसिन की पढ़ाई के लिए पहुंचते हैं। Aaj Tak Radio के हमारे साथी कुलदीप मिश्र ने यूक्रेन में मौजूद कुछ ऐसे ही छात्रों से बात की, ये समझने के लिए कि जंग की आशंका का उन पर क्या असर पड़ा है और क्या वो भारत लौटने के बारे में सोच रहे हैं।
हमारे साथ इस वक्त यूक्रेन में पढ़ाई कर रहे, एमबीबीएस की पढ़ाई कर रहे कुछ स्टूडेंट्स मौजूद हैं और उनसे बात करते हैं। आइए पहले तो अपना नाम बताएं और ये बताएं कि यूक्रेन के किस शहर में आप लोग हैं और जिस बॉर्डर पर टेंशन हैं, जिस सरहद पर तनाव है, वहां से कितना दूर अभी आप लोग हैं।
मेरा नाम है सूरज कुमार। मैं उजग्रोध नेशनल यूनिवर्सिटी जो मतलब बेस्ट साइड में पड़ता है यूक्रेन के, कीव से 600 किलोमीटर दूर है। हम वहाँ पढ़ाई कर रहे हैं। हम सिक्स ईयर के छात्र हैं और मेडिकल की पढ़ाई करते हैं।
तो आप सभी लोग उस शहर में हैं और वो बहुत दूर है जहां टेंशन्स हैं, लेकिन मैं आपसे ये जानना चाहूंगा, अभी इंडियन गवर्नमेंट की एडवाइजरी आई है कि जो भारतीय नागरिक वहां हैं, इंडियन स्टूडेंट्स भी जो हैं, वो अस्थायी तौर पर स्वदेश लौट आए। तो उसके बाद से किस तरह के सेंटिमेंट्स हैं, उसके पहले किस तरह के सेंटिमेंट्स थे जब से वॉर की आशंका है?
मेरा नाम पवन है। तो जिस सिटी हम जिसमें रह रहे हैं इसका नाम उजगोरोद है। अगर मैं यहाँ के हालातों के बारे में अगर बताऊं तो यहाँ पर सिचुएशन काफ़ी बेहतर है अगर हम बाकी एरियाज के मुकाबले से कंपेयर करें, क्योंकि हम वेस्ट में हैं और वॉर जो है वो ईस्टर्न यूक्रेन के अंदर ज़्यादा है। तो मुझे लगता है वहाँ के स्टूडेंट्स जो होंगे उनमें हो सकता है पैनिक का लेवल ज़्यादा हो।
अ, मेरा नाम मिली सवालिया है और मैं गुजरात से हूँ। अ, तो मैं इस पे ये कहूँगी कि ऑब्वियसली घर से तो बहुत कॉल्स आ रहे हैं और काफी बातें हो रही है कि वापस आना है, क्या है, क्या करना है, रुकना है। लेकिन यहाँ रह के ऐसे डर नहीं लग रहा इतना कि हम पे ही कुछ होने वाला है या अ, हम बहुत अनसेफ है, वो वाली फीलिंग नहीं आ रही है। सो, शायद हम ना जाए इंडिया वापस।
अ, मेरा नाम पुष्पेंद्र अष्टवाल है। ये आज ही नोटिस आया है एम्बेसी से कि मतलब जिनको भी टेम्पररी बेसिस पे घर जाना है वो जा सकते हैं। बट इसमें प्रॉब्लम ये है कि फ्लाइट्स की टिकट बहुत ही ज़्यादा हाई है और कुछ कुछ फ्लाइट तो कैंसिल भी हो रही हैं। तो हमें बिल्कुल गारंटी नहीं है कि मीन्स अगर हम टिकट भी कराएँगे तो वो होगी या नहीं होगी।
और घर से किस तरह घर पे बात होती होगी? घर पे एंशियस माहौल है, थोड़ी बेचैनी, घबराहट है घर वालों को कि?
हाँ देखिए घर वाले हैं वो लोग तो बहुत ज़्यादा डरे हुए हैं। हम उनको समझा भी रहे हैं कि मतलब हम लोग थोड़ा सा दूर हैं बट फिर भी डर का माहौल तो बहुत ज़्यादा है क्योंकि पता नहीं ना नेक्स्ट क्या होगा।
और जो इंडियन स्टूडेंट्स वहाँ पर हैं, मतलब यूक्रेन जो है वो स्टूडेंट्स को इन जनरल बहुत रास आता है, बाहर से बहुत छात्र वहाँ पढ़ने जाते हैं, आपके साथ भी दूसरे देशों के स्टूडेंट्स आए होंगे जो पढ़ते होंगे, पर इंडियन स्टूडेंट्स भी बड़ी संख्या में जाते हैं, एमबीबीएस करने भी बहुत सारे स्टूडेंट्स जाते हैं। वो कारण क्या है, अगर आप वो शेयर कर सकें, इस बहाने आपसे बात करने का मौका मिला है, इंडियन स्टूडेंट्स को यूक्रेन क्यों पसंद आता है पढ़ाई करने के लिहाज से?
पहली चीज़ है कि यूक्रेन पसंद आता है वो है इसका कॉस्ट। जो यहाँ पे मींस फ़ीस स्ट्रक्चर है वो इंडिया के मुताबिक काफ़ी कम है। मतलब यहाँ पे जो मेडिसिन की फ़ीस है वो बहुत ही ज़्यादा कम है इंडिया के मुताबिक, और यहाँ पे रहने का खर्चा भी काफ़ी कम है।
और जो डिग्री मिलती है वो भी शायद ग्लोबली रिकॉग्नाइज्ड है।
हाँ जी, जो डिग्री है।
आप जी, वहाँ के जो पॉलिटिकल सिचुएशन है, आपकी एक जनरल ऑब्जर्वेशन उसके बारे में क्या है?
हाँ जी।
जैसे यूक्रेनियन कम्युनिटी में, वहाँ के लोकल लोगों में रशिया को लेकर के या वहाँ के प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन को लेकर के लोकल्स में आप किस तरह के सेंटिमेंट्स आप देखते हैं?
मैं देखता हूँ कि जैसे कि यहाँ पे दो टाइप के यूक्रेनियन है, एक प्रो Russian है और एक है यूक्रेनियन। लेकिन जिस एरिया में मैं रहता हूँ ये एरिया पूरा यूक्रेनियन है, तो ज्यादातर मैं यही देखता हूँ कि ये लोग मतलब कि यूक्रेन को ही अपना कंट्री मानते हैं और प्रो Russian सबसे ज्यादा वेस्ट साइड में है, तो वहाँ का वहाँ वाले सोचते होंगे। और जहाँ तक हमने सुना है कि वहाँ वाले ऐसे सोचते हैं कि हम रसिया एथनिसिटी जो वो अपने आप को फीलिंग करते हैं, वो एथनिसिटी जो यहाँ का एथनिसिटी है उसी से अपने आप को कैटेगराइज करते हैं।
मुझे मालूम है कि बम आकर के आपके ऊपर नहीं गिरने वाला है, आप लोग बहुत दूर हैं, बट वॉर शुरू होगा तो कई तरीके से वो अफेक्ट तो कर सकता है। क्या ऐसा होता है कि सुबह उठते हैं और उठ करके सबसे पहले खबर देखते हैं?
रोजमर्रा की जिंदगी में तो भैया कोई फर्क नहीं पड़ा, लेकिन जब हम मतलब न्यूज देखते हैं या इंटरनेट पे चेक करते हैं तब वहां से एक मतलब एंजाइटी दिखती है, क्योंकि ऑलरेडी यहाँ पे एक बार वार हो चुका है 2013 में, जो क्रीमिया और लुगांस्क पे हमला हुआ था। <laughs> तो हमारे जो सीनियर्स थे वो हमें वहाँ के बारे में बताते रहते थे कि हाँ वहाँ पे वार हुआ था तो उन्हें कैसे दिक्कत का सामना करना पड़ा था, कैसे एवैक्यूएशन हुआ था। तो इसलिए उस हिसाब से जब हम सोचते हैं तो हमें डर लगता है।
क्या आप अदर साइड ऑफ़ Ukraine में या मिडल में कीव के आसपास वहाँ के हालात के बारे में आप लोगों को कोई जानकारी खबर मिलती है क्या?
हाँ जी भैया, मेरा नाम विकास, मैं हरियाणा से हूँ। और जैसे कि मेरी बात हुई थी कुछ दोस्तों से जो कीव में हैं, तो हमारे यहाँ पे थोड़ी इतनी टेंशन नहीं है, लेकिन जो दोस्त वहाँ पे पढ़ रहे हैं वो काफ़ी थोड़ा डर का माहौल बना हुआ है, क्योंकि आर्मी वहाँ से निकल रही है, थोड़े जैसे क्राउड होता था पहले वैसा अब नहीं रहा है, तो थोड़ा वहाँ पे डर का माहौल है।
तो अभी आप लोग भारत लौट रहे हैं या नहीं इंडियन गवर्नमेंट की एडवाइजरी के बाद?
एक्चुअली जब भारत भारत की एम्बेसी और जब जेलेंस्की का बयान आया उसके बाद से हम सोचने लगे हैं जाने के लिए, लेकिन जेलेंस्की का कहना है कि 16 तारीख को ही वार स्टार्ट हो जाएगा और आज ही भारत का भारत सरकार की तरफ से एडवाइजरी आई है, तो हम कैसे फैसला ले, बहुत कंफ्यूज हैं और हमारा सिक्स ईयर है, दो तीन महीने का ही कोर्स लेफ्ट है, तो इसलिए हम उस तरीके से बहुत अच्छे से डिसीजन नहीं ले पा रहे हैं, क्या करें।
जी, हम नहीं जा रहे वापस ऐसे मतलब क्योंकि थोड़ा टाइम का ही कोर्स बचा है तो कोई मतलब नहीं है इस बात का वापस जाने का, सो अभी हम नहीं जा रहे।
यूक्रेन के पश्चिमी छोर के उजगरोद शहर में रह रहे भारतीय छात्रों से बात कर रहे थे कुलदीप मिश्र।